नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में वीकेंड लॉकडाउन हुआ खत्म, नदी तालाब में छठ पूजा करने की छूट। कोरोना संक्रमण के कारण झारखंड में लागू वीकेंड लॉकडाउन समेत सभी प्रकार के लॉकडाउन को वापस ले लिया गया है। इसके तहत जहां वीकेंड लॉकडाउन खत्म हो गया, वहीं राज्य के सभी दुकानें अब सामान्य रूप से खुलेंगी। राज्य में 11 अप्रैल के पहले की स्थिति बहाल कर दी गई है। बता दें, वर्तमान में कोरोना संक्रमण पर धीरे धीरे काबू पाने के कारण राज्य की हेमंत सरकार ने अहम फैसला लिए हैं। शुक्रवार को सीएम hemant Soren की अध्यक्षता में आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में यह निर्णय लिया गया। इसके अलावा कोरोना गाइडलाइन के तहत सरकार ने नदी एवं तालाबों में छठ पर्व मनाने की छूट दी है। कहा गया है कि महापर्व हर्षोल्लास के साथ मनाएं, लेकिन कोरोना प्रोटोकॉल को जरूर अपनाएं। लोग मास्क पहनकर नदी तालाब में जाएं, वहीं अधिक भीड़ से बचें, सोशल डिस्टेंसिंग का भी हर हाल में पालन करें। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि रांची के साथ राज्य भर के जिलों के न्यूनतम तापमान में गिरावट देखने को मिलेगी। हालांकि इसका ज़्यादा असर दीपावली के बाद दिखने को मिलेगा। वर्तमान में राज्य के ऊपर किसी प्रकार का साइनोप्टिक पिक्चर का असर होता हुआ नहीं दिख रहा है। हालांकि एक से दो दिनों में कुछ जिलों में सुबह शाम की ठंड बढ़ने के साथ ही कोहरा भी दिखने को मिलेगा। राजधानी रांची का न्यूनतम तापमान दीपावली पर 17 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंच सकता है। नेशनल जूनियर महिला हॉकी प्रतियोगिता में हरियाणा बना चैंपियन। ग्यारहवीं हॉकी इंडिया राष्ट्रीय जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप के दसवें दिन फाइनल मुकाबला हॉकी झारखंड और हॉकी हरियाणा के बीच खेला गया, जिसमें हॉकी हरियाणा ने मेजबान झारखंड को संघर्षपूर्ण मुकाबले में तीन दो गोल से हराकर खिताब अपने नाम कर ली। बता दें, झारखंड टीम को पहले गोल कर बढ़त मिली, लेकिन इस बढ़त को कायम नहीं रख पाई और दो तीन से मैच हारकर उप विजेता बनी। Jharkhand Panchayat chunav में प्रत्याशी अधिकतम पाँच लोगों के साथ ही कर सकेंगे प्रचार। दिसंबर माह में होने वाले त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में प्रत्याशी अधिकतम पाँच लोगों के साथ ही घर घर जाकर चुनाव प्रचार कर सकेंगे। राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव में नामांकन से लेकर आयोजित होने वाली जनसभाओं, मतदान एवं मतगणना आदि को लेकर मानक संचालन प्रक्रिया जारी कर दी है। बता दें, जनसभाओं के लिए केंद्र और राज्य सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन का सख्ती से अनुपालन कराया जाएगा। एसओपी के तहत मतदान केंद्रों पर कोरोना संक्रमण से बचाव को लेकर पर्याप्त उपाय किए जाएंगे। वहीं बूथ पर वोट डालने आने वाले सभी मतदाताओं की थर्मल स्कैनिंग होगी तथा उसके हाथ सैनिटाइज किए जाएंगे। मास्क पहनना भी अनिवार्य होगा।
झारखंड में कक्षा एक से पाँच तक के स्कूल अभी नहीं खुलेंगे। वैश्विक महामारी कोरोना के चलते राज्य में चल रहे स्वास्थ्य जागरूकता सप्ताह पर शुक्रवार को मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में आपदा प्रबंधन प्राधिकार की उच्च स्तरीय बैठक हुई। बैठक में यह निर्णय लिया गया कि राज्य के सभी नदी तालाबों के छठ घाटों पर पूजा की अनुमति दी गई है। वहीं उच्च स्तरीय समिति ने कक्षा एक से पाँच तक के स्कूल को खोलने पर फिलहाल कोई निर्णय नहीं लिया है। प्रदर्शनी, जुलूस व मेला लगाने की भी अनुमति नहीं दी गई है। रविवार की साप्ताहिक बंदी को समाप्त कर दिया गया है। अब रविवार को भी सामान्य दिनों की तरह सभी दुकानें खुलेंगी। नेशनल अचीवमेंट सर्वे की आकलन परीक्षा 12 नवंबर को। 12 नवंबर को नेशनल अचीवमेंट सर्वे के तहत बच्चों की होने वाली आकलन परीक्षा को लेकर तैयारी तेज हो गई है। केंद्रीय शिक्षा सचिव अनीता करवाल ने शुक्रवार को इसकी तैयारियों की समीक्षा की। इस क्रम में उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से जुड़े जिला शिक्षा पदाधिकारी को आकलन परीक्षा में सभी बच्चों की उपस्थिति सुनिश्चित कराने के निर्देश दिए। बता दें, राज्य के सरकारी स्कूलों, सहायता प्राप्त तथा मान्यता प्राप्त निजी स्कूलों में पढ़ने वाले लगभग सवा लाख बच्चे इस आकलन परीक्षा में शामिल होंगे। इस बार यह परीक्षा केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा ली जाएगी। बता दें कि नेशनल अचीवमेंट सर्वे के तहत होने वाली परीक्षा में कक्षा तीसरी, पाँचवीं, आठवीं तथा दसवीं के विद्यार्थी शामिल होंगे। राज्यपाल से मिलकर की अनुबंध कर्मियों के अस्थायीकरण की मांग। राज्यपाल रमेश बैस से शुक्रवार को झारखंड राज्य अनुबंध कर्मी महासंघ के एक प्रतिनिधिमंडल ने राजभवन में मुलाकात कर विभिन्न विभागों में अनुबंध पर कार्यरत कर्मियों की समस्याओं से अवगत कराया। साथ ही अस्थायीकरण, समान काम समान वेतन एवं सामाजिक सुरक्षा जैसे मुद्दों की ओर ध्यान आकृष्ट कराते हुए अस्थायी निदान हेतु पहल करने संबंधी ज्ञापन सौंपा। झारखंड अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव रांची में चौथे झारखंड अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का शानदार आगाज आड्रे हाउस में शुक्रवार को हुआ। कार्यक्रम की शुरुआत पद्मश्री से सम्मानित मधु मंसूर ने अपने गीत झारखंड कर कोरा से की। फिर एक से बढ़कर सांस्कृतिक कार्यक्रम पेश किए गए। पहले दिन तीन स्क्रीन पर फिल्में दिखाई गई। बता दें, महोत्सव के पहले दिन बाल फिल्म गिलुआ का प्रदर्शन किया गया। इस फिल्म की कहानी एक सच्ची घटना से प्रेरित है, जिसे फिल्मी रूपांतरण किया गया है। करीब पाँच साल पहले झारखंड के एक गांव का एक गरीब बच्चा रोज अपने स्कूल के मिड डे मील से दो अंडे चुराया करता था। जब वह अंडा चुराते हुए रंगे हाथ पकड़ा गया, तब पूछे जाने पर उसने बताया कि उसकी मां को टीबी की बीमारी है। डॉक्टर ने उसे रोज दो अंडे खाने को कहा था, इसलिए वो स्कूल से अंडा चुरा कर ले जाता था। झारखंड में शादी समारोह में शामिल हो सकेंगे 500 लोग। कोरोना महामारी खत्म नहीं हुआ है, इसलिए सावधानी भी जरूरी है। बता दें, दुर्गा पूजा की तर्ज पर काली पूजा, चित्रगुप्त पूजा के आयोजन की अनुमति दी गई है। वहीं सभी सार्वजनिक स्थलों पर सदैव मास्क पहनना अनिवार्य होगा।
बता दें, शादी विवाह में अधिकतम 500 लोग शामिल हो सकेंगे। सामुदायिक हॉल अब 50 फीसद क्षमता के साथ खुलेंगे। बाजार, मॉल, दुकान, क्लब, सिनेमा हॉल खोलने की अनुमति दी गई है। रात आठ बजे तक दुकान खोलने की बाध्यता को भी समाप्त कर दिया गया है। अब दुकानदार अपने अनुसार दुकानें खोल सकेंगे। बता दें, धनतेरस, दीपावली, गोवर्धन पूजा को धूमधाम से मनाने की स्वीकृति दी गई है। सार्वजनिक स्थानों पर लोग पूजा कर सकेंगे, प्रतिबंधित नहीं है, लेकिन सावधानी अनिवार्य है। वहीं स्टेडियम 50 फीसद क्षमता के साथ खुलेंगे। यहाँ स्टेडियम में दर्शकों के लिए खाने पीने की अनुमति नहीं होगी। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ चौवन है। भारत में कोरोना के नए केस चौदह हज़ार एक सौ उनहत्तर मिले हैं। वहीं भारत में कोरोना के कुल एक्टिव केस एक लाख पचपन हज़ार नौ सौ सत्ताईस है। ट्रेनी डीएसपी के पासिंग आउट परेड में शामिल हुए सीएम हेमंत। झारखंड सशस्त्र पुलिस टू टाटी सिल्वे रांची के परेड मैदान में ट्रेनी डीएसपी एवं वितंतु परिचालनों का पासिंग आउट परेड समारोह 2021 का आयोजन हुआ। इस मौके पर सीएम hemant soren शरीक हुए। सबसे पहले सीएम श्री सोरेन ने जैप टू टाटी सिल्वे स्थित झारखंड सरकार के शहीद स्मारक में माल्यार्पण भी किया। बता दें, छह ट्रेनी डीएसपी एवं चार सौ बयासी वितंतु परिचालक पासिंग आउट परेड में शामिल हुए। इसमें एक सौ छियासठ महिलाएं शामिल हुई। इस मौके पर सीएम श्री सोरेन ने कहा कि पुलिस बलों के कंधे पर राज्य की आंतरिक सुरक्षा की जिम्मेदारी है। जिम्मेदारी का निर्वहन करते हुए आपके बीच घरेलू समस्याओं से लेकर बाहरी समस्याओं को निपटने की जिम्मेदारी रहती है। प्रशिक्षण के दौरान आपको सिखाया गया है कि सभी को समस्याओं से निपटने के समय कैसे बेहतर समन्वय बनाकर अपना सूझबूझ से कार्य करना है। ठंड के मौसम में ब्लड प्रेशर व डायबिटीज के मरीज रहे सतर्क। ठंड के मौसम में ब्रेन स्ट्रोक का मामला बढ़ जाता है। बता दें, ऐसे में सर्दी के मौसम में सतर्कता बरतने की जरूरत है। अगर मरीज समय पर अस्पताल पहुंच जाए तो मरीजों को बचाया जा सकता है। बता दें, मस्तिष्क रोग विशेषज्ञ डॉक्टर उज्ज्वला राय ने बताया कि इस वर्ष का theme minutes can save life है। रिम्स मेडिसिन के विभागाध्यक्ष डॉक्टर विद्यापति बताते हैं कि ठंड के मौसम में ब्लड प्रेशर के मरीजों को विशेष ध्यान देना चाहिए, क्योंकि बीपी का स्तर इस मौसम में अनियंत्रित हो जाता है। रांची से पटना के लिए चलेगी स्पेशल ट्रेन। त्यौहार के दौरान यात्रियों की भीड़ को देखते हुए Durg Patna Durg Chhath festival special train चलाई जाएगी। Durg Patna festival special train zero आठ आठ नौ तीन सात नवंबर को दुर्ग से केवल एक ट्रिप चलेगी। यह सुबह आठ बजकर पचास मिनट में दुर्ग से रवाना होगी। इसके बाद रायपुर, बिलासपुर, रायगढ़ और राउरकेला होते हुए शाम सात बजकर दस मिनट हटिया पहुंचेगी।
टैक्स वसूली में झारखंड पड़ोसी राज्यों से पीछे। राज्य में वार्षिक लक्ष्य के मुकाबले कर की वसूली पड़ोसी राज्यों के मुकाबले कम है। बता दें, पड़ोसी राज्य भी कोविड नाइन्टीन संक्रमण से प्रभावित है। बावजूद इसके वहां टैक्स की वसूली झारखंड की तुलना में औसतन चार प्रतिशत पॉइंट अधिक है। महालेखाकार के सूत्रों के मुताबिक झारखंड में चालू वित्तीय वर्ष में अगस्त तक वार्षिक लक्ष्य के विरुद्ध पच्चीस पॉइंट पाँच चार प्रतिशत की वसूली की गई है। वहीं बिहार में वार्षिक लक्ष्य के मुकाबले सत्ताईस पॉइंट सात चार प्रतिशत, उड़ीसा में अट्ठाईस प्रतिशत और पश्चिम बंगाल में बत्तीस प्रतिशत की वसूली हुई है। झारखंड में ऑनलाइन व्यवस्था से मरीजों को मिलेगा रक्त। रिम्स के state of art model blood centre के द्वारा स्वैच्छिक रक्तदान शिविर आयोजनकर्ताओं का सम्मान समारोह किया गया। इस मौके पर मौजूद स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने रक्तदान को ऑनलाइन फॉर्मेट पर लाने की घोषणा की। साथ ही राज्य के छह जिलों में ब्लड सेपरेशन यूनिट की स्थापना करने की घोषणा भी की। इसके बाद इन सेंटर से एक यूनिट ब्लड से आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लाज्मा व प्लेटलेट्स निकाला जा सकेगा। बता दें, अब इस ऑनलाइन के द्वारा सभी रक्तदाताओं की सूची मौजूद होगी और जिन लोगों को रक्त की आवश्यकता पड़ेगी वे ऑनलाइन व्यवस्था में जाकर उन डोनर से रूबरू हो सकेंगे। पलामू में महारोजगार दिवस पर बत्तीस सौ लाभुक को जॉब कार्ड। पलामू में ग्रामीण की आस मनरेगा से विकास अभियान के तहत जिले की सभी पंचायतों में महारोजगार दिवस का आयोजन किया गया। बता दें, विशेष अभियान के तहत पूरे जिले में अब तक बत्तीस सौ से अधिक जॉब कार्ड का वितरण किया गया। पाँच हजार पचहत्तर मनरेगा निबंधित मजदूरों को ई श्रम पोर्टल पर एंट्री भी कराया गया। अभियान के संबंध में उप विकास आयुक्त मेघा भारद्वाज ने बताया कि महारोजगार दिवस का मुख्य उद्देश्य मनरेगा योजनाओं का व्यापक प्रचार प्रसार करना, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के श्रमिकों की अधिकतम भागीदारी, मनरेगा से अधिकतम अधिकतम महिलाओं को जोड़ना, एक सौ दिनों के रोजगार को बढ़ावा देना, अब तक सौ दिन कार्य किए गए परिवार को प्रोत्साहन के लिए पुरस्कृत करना जैसी कई महत्वपूर्ण भागीदारी को निभाना है। झारखंड में नियुक्ति परीक्षा नियमावली तैयार करने का काम तेज। राज्य सरकार नियुक्ति नियमावली के संशोधन का कार्य तेजी से कराने में जुटी हुई है। तमाम विभागों में उन नियमावली पर फोकस किया जा रहा है जो हाल फिलहाल में आयोजित परीक्षा के लिए अनिवार्य है। इसके लिए बड़े पैमाने पर सभी विभागों में कर्मी जुटे हुए हैं। बता दें, कार्मिक विभाग में गुरुवार तक लगभग 26 नियमावली संशोधित होकर पहुंच चुकी थी। इनकी जांच की जा रही है। राजस्व विभाग, गृह विभाग, उत्पाद विभाग, कृषि, पंचायती राज आदि विभागों से नियमावली संशोधित होकर कार्मिक विभाग पहुंची है। सूत्रों की माने तो एक नवंबर को कैबिनेट की बैठक में इस मामले पर निर्णय हो सकता है।
मुख्यमंत्री अपने रिश्तेदार को ही बना दे नेता प्रतिपक्ष, बाबूलाल मरांडी। मुख्यमंत्री hemant Soren को यदि कोई भी व्यक्ति नेता प्रतिपक्ष के रूप में पसंद नहीं है तथा उन्हें कोई योग्य नजर नहीं आ रहा है तो वह अपने किसी रिश्तेदार को ही नेता प्रतिपक्ष बना दे, क्योंकि उनके परिवार में विधायक की कमी नहीं है। भाई भाभी समेत कई लोग विधायक हैं, उनमें से ही किसी का चयन नेता प्रतिपक्ष के रूप में कर दे। उक्त बातें भाजपा विधायक दल के नेता व पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने शुक्रवार को गढ़वा परिसदन भवन में आयोजित पत्रकार वार्ता में की है। वोटर कार्ड करे ऑनलाइन अपडेट, नवंबर में विशेष ड्राइव। झारखंड के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने सभी मतदाताओं से अपील करते हुए कहा है कि वे अपने मतदाता पहचान पत्र को निर्वाचन आयोग के वोटर हेल्पलाइन ऐप पर जाकर ऑनलाइन अपडेट कर ले। इसे अपने मोबाइल फ़ोन पर भी आसानी से किया जा सकता है। जो ऐसा नहीं कर पा रहे हैं वे प्रज्ञा केंद्र से इसकी सुविधा ले सकते हैं। हालांकि ऐप पर हर समस्या का समाधान है। इसके अलावा आयोग के विशेष शिविर में जाकर भी नाम में त्रुटि, पता, फोटो आदि को अपडेट करा सकते हैं। साथ ही 1 जनवरी 2021 को 18 वर्ष हो चुके सभी यूथ वोटर भी वोटर्स लिस्ट में अपना नाम दर्ज करवा सकते हैं। झारखंड में दो करोड़ पैंतीस लाख उनचालीस हजार मतदाता। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के अनुसार 15 जनवरी 2021 को अंतिम प्रकाशित मतदाता सूची के अनुसार अभी राज्य में दो करोड़ पैंतीस लाख उनचालीस हजार तीन सौ अट्ठाईस मतदाता हैं। इनमें पुरुष की संख्या एक करोड़ इक्कीस लाख नवासी हज़ार दो सौ तिरानवे, वहीं महिला एक करोड़ तेरह लाख उनचास हज़ार छः सौ अंठानवे तथा थर्ड जेंडर तीन सौ अड़तीस हैं। वहीं अठारह से उन्नीस वर्ष के कुल मतदाता एक लाख सत्तर हज़ार दो सौ अस्सी हैं। बता दें अंतिम प्रकाशन के बाद से अब तक कुल चार लाख बयासी हज़ार आठ सौ छः नए मतदाताओं को जोड़ा गया है। इसमें अठारह से बीस आयु वर्ग के कुल दो लाख नौ हज़ार सात सौ चौंतीस मतदाता शामिल हैं। उन्होंने कहा कि ऐप के माध्यम से बीएलओ द्वारा बीएलओ चेकलिस्ट कार्य में पूरे देश में झारखंड तीसरे स्थान पर है। शिक्षकों के लिए 1240 करोड़ रुपया जारी। दीपावली और छठ से पहले सरकार ने शिक्षकों को बड़ी खुशखबरी दी है। प्राथमिक शिक्षा निदेशालय ने प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक स्कूलों के लिए शुक्रवार को बारह सौ चालीस पॉइंट जीरो नौ करोड़ रुपए विभिन्न जिलों को जारी कर दिए। इस राशि से चालू वित्तीय वर्ष में शिक्षकों के वेतन का भुगतान होगा। शिक्षकों के वेतन भुगतान को लेकर दिशा निर्देश भी सभी जिला शिक्षा अधिकारी। सहजन की खेती करेगी पाँच लाख महिला। सहजन की उपयोगिता, बढ़ती मांग और पोषक तत्वों को ध्यान में रखते हुए ग्रामीण विकास विभाग ने इसकी खेती को बढ़ावा देने का निर्णय लिया है। विभाग ने राज्य की पाँच लाख महिलाओं को सहजन की खेती और उसके प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष व्यवसाय से जोड़ने का लक्ष्य तय किया है। बता दें, इस कार्य को मूर्त रूप देने के लिए ग्रामीण विकास विभाग के Jharkhand state livelihood promotion society और मनरेगा की संयुक्त भूमिका तय की गई है।
हाल ही में विभाग के स्तर से हुई बैठक में इस पर सहमति बनी है और जिसे एक रोड मैप बना मूर्त रूप दिया जाएगा। बता दें, इस पेड़ को मोरिंगा या मुनगा नाम से भी जाना जाता है। सहजन ऐसा पौधा है जिसकी फली फूल से लेकर पत्ती तक पोषण से भरपूर है। सहजन में एंटीबैक्टीरियल गुण पाया जाता है, जो कई तरह के संक्रमण से सुरक्षित रखने में मददगार है। बता दें, झारखंड में कुपोषण के खिलाफ चल रही लड़ाई में यह मददगार हो सकता है। इसी वजह से इसकी खेती को बढ़ावा देने का निर्णय लिया गया है। जेपीएससी सहायक प्राध्यापक नियुक्ति का रिजल्ट जारी। झारखंड लोक सेवा आयोग ने विश्वविद्यालय में सहायक प्राध्यापक के बैकलॉग पदों पर होने वाली नियुक्ति के लिए आयोजित साक्षात्कार का परिणाम शुक्रवार को जारी कर दिया है। आयोग ने तीन विषयों गृह विज्ञान, संस्कृत तथा समाज शास्त्र का परिणाम जारी किया है। योग्य अभ्यर्थी नहीं मिलने से इकतीस पदों में से बारह पद रिक्त रह गए हैं। कृषि मंत्री बादल ने शुक्रवार को कहा कि ग्रामीणों की आजीविका और राज्य की आर्थिक प्रगति को सुनिश्चित करने के लिए कृषि के सौरकरण की बड़ी भूमिका है। अक्षय ऊर्जा के जरिए हम ग्रामीण व्यवस्था को बेहतर कर सकते हैं और आर्थिक एवं सामाजिक जीवन में सार्थक बदलाव ला सकते हैं। राज्य सरकार विविध कार्यक्रमों एवं योजनाओं के जरिए किसानों की स्थिति बेहतर करने को लेकर प्रतिबद्ध है। कृषि विभाग इस रिपोर्ट के मुख्य सिफारिशों को योजना निर्माण के क्रम में सकारात्मक रूप से लेगा। धन्यवाद।